Hello and welcome to the online platform of RAO'S ACADEMY FOR COMPETITIVE EXAMS, and I, Pragyaa Pandey, welcome you all to our very special series on Daily News Review. बात करते हैं आज के महत्वपूर्ण आर्टिकल के बारे में। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे rule of law versus right to liberty को लेकर। देखिए, ये पूरी की पूरी घटना यहाँ पर हो रही है बिल्किस बानो केस को लेकर। अगर आपको इसका इंसिडेंट नहीं पता है, ये पूरे केस की टाइमलाइन नहीं पता है, तो मैं एक बहुत ही जल्दी आपको इसके बारे में थोड़ा सा कुछ इन्फॉर्मेशन दे देती हूँ। 3 मार्च 2002 की हम बात करेंगे। बिल्किस बानो जो कि 21 ईयर की यहाँ पे थी इस समय और 5 महीने ये प्रेग्नेंट थी। इनका यहाँ पर गैंग रेप किया गया था in Dahod district of Gujarat during the post Godhra communal riots. ठीक है, सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर 6 दिसंबर 2003 को ये पूरा का पूरा जो केस था ये सीबीआई इन्वेस्टिगेशन के लिए दे दिया। बाद में यहाँ पर 15 अगस्त 2022 की अगर हम बात करें, बीच का कुछ टाइम पीरियड मैं यहाँ पर स्किप कर रही हूँ, तो 11 कन्विक्ट्स, इन बहुत सारे लोग जिसके अंदर शामिल थे, इनको यहाँ पर जिनको पहले 2017 में यहाँ पर कन्विक्ट किया गया था लाइफ इम्प्रिजनमेंट के लिए, वहीं इन्हीं लोगों को 15 अगस्त 2022 को यहाँ पर गुजरात गवर्नमेंट के द्वारा रिमिशन पर छोड़ दिया गया। ओके, और इसी के बाद से अगर हम देखेंगे तो ये जो बिल्किस बानो का जो केस है ये यहाँ पर फिर से पिक्चर में आ गया था कि भाई आप एक तरफ राइट टू आर्टिकल 21 और आर्टिकल 14 दोनों यहाँ पर क्वेश्चन का विषय बन चुके थे। तो ये तो था थोड़ा सा बैकग्राउंड। अब हम आ जाते हैं हमारे आर्टिकल के ऊपर। देखिए, इस पूरे आर्टिकल में दो चीज़ों के बारे में सबसे महत्वपूर्ण चर्चा की जाएगी। एक तो हो गया हमारा आर्टिकल 21 और एक हो गया हमारा आर्टिकल 14। आर्टिकल 21 बात करता है guarantee the right to life and liberty. वहीं आर्टिकल 14 बात करता है कि right to equality and equal protection of law. अब देखिए हुआ क्या, जैसे ही इन सारे 11 कन्विक्ट्स को छोड़ दिया गया तो बिल्किस बानो ने यहाँ पर right to file under article 32 का इस्तेमाल किया। आर्टिकल 32 को एनफोर्स किया गया और इन्होंने यहाँ पर बोला कि जो इनका फंडामेंटल राइट है अंडर आर्टिकल 14 एंड 21, उसको यहाँ पर देखिए ना तो इनको राइट टू लाइफ यहाँ पर इनके पास आ रहा है और ना ही इनको एक इक्वल प्रोटेक्शन दिया जा रहा है। ओके, और यहीं पर ये पूरा का पूरा सेक्शन हमें देखने के लिए मिला। अब चलिए आर्टिकल को और डिटेल में समझने के पहले ये दोनों शब्द भी हमें जानने होंगे। यूजुअली हम राइट टू लिबर्टी के बारे में तो बहुत अच्छे से जानते हैं, लेकिन रूल ऑफ लॉ क्या होता है इसके बारे में भी हमारी एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। तो देखिए, जो रूल ऑफ लॉ है इसको सबसे पहली बार डिस्क्राइब किया गया था जॉन एडम्स के द्वारा कि a government of law and not of man. ठीक है, सो यहाँ पर एक बहुत अच्छा चेक एंड बैलेंस क्रिएट करने की बात की जा रही थी under the rule of law. So ये इंश्योर करता है कि कोई भी official, that no official can arrest और detain a person without legislative sanction. So इस केस में भी यहाँ पर क्या हुआ, तो रूल ऑफ लॉ को ही यहाँ पर बात की गई। सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि ठीक है, आप यहाँ पर लोगों को छोड़ रहे हैं, लेकिन what about rule of law? क्योंकि रूल ऑफ लॉ तो बोलता ही ये है कि कोई भी ह्यूमन बीइंग, कोई भी अथॉरिटी रूल ऑफ लॉ से सुप्रीम नहीं हो सकती। इंडिया में अगर हम बात करें तो रूल ऑफ लॉ को गारंटी किया गया है कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 14 के द्वारा यहाँ पर, which means that all authorities must strictly adhere to it, no matter what the condition is, no matter what the situation may be. हालांकि रूल ऑफ लॉ के कुछ एक्सेप्शन भी होते हैं, जैसे नॉन आंसरेबिलिटी, जैसे प्रेसिडेंट और गवर्नमेंट आंसरेबल नहीं होते किसी भी कोर्ट के लिए, ठीक है, अपनी पावर्स और ड्यूटीज़ को लेते हुए। इम्यूनिटीज़ फ्रॉम क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स की बात करें तो no criminal case can be initiated against the again president और गवर्नर ड्यूरिंग their tenure. साथ ही notice period for civil proceeding की बात करें तो 2 months notice periods must be served before initiating any kind of civil proceeding against the president and governor. तो हम सीधी सीधी भाषा में इस तरीके से भी बोल सकते हैं कि इसमें जो एक्सेप्शन है वो हमारे प्रेसिडेंट और गवर्नर को देखने के लिए मिल जाएंगे। अब देखिए सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर क्या बोला कि यहाँ पर रूल ऑफ लॉ को फुलफिल करने के लिए स्टेट पूरी तरीके से फेल हो गया। एक जुडिशरी इंटरवीन की आवश्यकता होती है ताकि रूल ऑफ लॉ को इस्टेब्लिश किया जा सके, ताकि जितनी भी लीगल प्रोसीडिंग है या जो कोई भी राइट है उसका यहाँ पर एक्सप्लॉयटेशन ना हो सके। यहीं पर एक स्ट्राइकिंग बैलेंस हमें देखने मिल रहा है। कोर्ट ने साथ ही ये भी एम्फेसाइज किया कि रूल ऑफ लॉ को यहाँ पर निगलेक्ट किया गया है। साथ ही यहाँ पर जो इक्वालिटी बिफोर लॉ है, इसी के कारण आप देखेंगे तो ये भी यहाँ पर पूरी तरीके से वायलेट होती हुई हमें नज़र आ रही है, चाहे कंडीशन कोई सी भी हो, लेकिन रूल ऑफ लॉ और अगर हम राइट टू लिबर्टी की बात कर रहे हैं, दोनों ही इम्पॉर्टेंट हो जाता है। लेकिन जुडिशरी का यहाँ पर काम है वो एक गार्जियन के रूप में काम करती हैं और रूल ऑफ लॉ को एक सेंट्रल पिलर ऑफ डेमोक्रेसी के रूप में लेकर इन्हें चलना होगा। साथ ही कोर्ट ने एम्फेसाइज किया the paramount importance of rule of law and declare that no one regardless of their status, no matter who the person is, who the person may be, is above the law, और डिस्क्राइब किया as the fundamental rule of governance and democratic polity. Court ने एम्फेसाइज किया कि जितने भी क्लोज कनेक्शन है between the rule of law and they are being adjusted by the court. और इसी के साथ कोर्ट ने यहाँ पर इस्तेमाल किया आर्टिकल 142 का। यहाँ पर इन्होंने इन्वोक कर दिया आर्टिकल 142 ऑफ the constitution और जितने भी रिमिशन ऑर्डर यहाँ पर दिए गए थे इनको छोड़ने के लिए, उन्हें पूरी तरीके से खारिज करते हुए आदेश दे दिया कि भाई they should be behind the bar. Okay, अब आपको यहाँ पर पढ़ना क्या है, देखिए मैंने आपको रूल ऑफ लॉ के बारे में बता दिया है। आपका सिर्फ एक ही काम है यहाँ पर पढ़ना, which is the article 14 के बारे में आप थोड़ी सी जानकारी लेंगे, आर्टिकल 21 के बारे में आप थोड़ी सी जानकारी लेंगे और आर्टिकल 142 जो कि सुप्रीम कोर्ट को एक स्पेशल राइट यहाँ पर प्रोवाइड करता है, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट यहाँ पर प्रोवाइड करता है, जो एम्पावर कर देता है सुप्रीम कोर्ट की कोई किसी भी प्रकार की डिक्री, किसी भी प्रकार का ऑर्डर यहाँ पर निकाल सकते हैं अगर जैसा वो उचित समझे समझें एक संपूर्ण न्याय देने के लिए, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. चलिए moving on to the next article of the day, बात करने वाले हैं उड़ीसा में मिला है। यहाँ पर अलग-अलग चीज़ें आप जो देख रहे हैं आपको स्क्रीन पर यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। जीआई टैग, सबसे पहले जो इमेज आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है ये है कापडा गांडा शॉल। उसके बाद आपको बाजू में, अ, लंजिया सौरा पेंटिंग, खजूरी गुड़ा और red weavers art used in काई चटनी, बहुत फेमस है ये। यहाँ पर अभी मैं आपको बताती हूँ ये सारी चीज़ें क्या है। देखिए जीआई टैग जो कि अपने आप में एक साइन होता है, इसको असाइन किया गया है किसी भी प्रोडक्ट की एक स्पेसिफिक ज्योग्राफिकल ओरिजिन को बताने के लिए, उसकी क्वालिटीज़ को बताने के लिए और साथ ही उसको उस पर्टिकुलर क्षेत्र में प्रमोट करने के लिए, प्रोटेक्ट करने के लिए इसका यहाँ पर इस्तेमाल किया जाता है। अगर हम जीआई टैग के बारे में बात करते हैं तो इनको यहाँ पर इंडिया में department for promotion of industry and internal trade under the ministry of commerce and industry यहाँ पर जीआई टैग्स देता है। ओके, जब भी हम रजिस्ट्रेशन की बात करते हैं तो यहाँ पर एक यूनिक जीआई नंबर जनरेट किया जाता है ताकि कभी भी इस प्रोडक्ट को सेल किया जाना हो तो जीआई लोगों की मदद से इसके लिए यहाँ पर काम किए जा सकते हैं। ओके, चलिए बात करते हैं कि कौन-कौन सी चीज़ें हैं जिनको यहाँ पर ये अवार्ड दिया गया है। तो सबसे पहले कापडा गांडा शॉल को यहाँ पर ये जीआई टैग का अवार्ड दिया गया है। कापडा गांडा शॉल की बात करें तो इसे दोनों महिलाओं एवं पुरुषों के द्वारा यहाँ पर पहना जाता है। एक सिग्निफिकेंट, एक कल्चरल हिस्ट्री अपने आप में ये समाहित करके रखता है उड़ीसा के क्षेत्र में। अगर हम इसकी बात करें तो देखिए इसकी डिस्टिंग्विश क्वालिटी ही होती है कि ये रेड येलो ग्रीन थ्रेड से इसको बनाया जाता है और ये एक फॉर्मल कमिटमेंट, अ, ड्यूरिंग कोर्टशिप ये यहाँ पर शो करता है। इसकी अगर हम बात करें इसे बनाता कौन है तो ये डोंगरिया कोंड ट्राइब जो होती है, जो कि पीवीटीजी ट्राइब है, पर्टिकुलर वल्नरेबल ट्राइब है, नियामगिरी हिल्स पर ये रहती है, इसके द्वारा इसको यहाँ पर बनाया जाता है, जो कि रिच ट्राइबल हेरिटेज कल्चर को यहाँ पर डिनोट करता है। खासियत क्या है, देखिए अगर हम इस शॉल में बात करें तो यहाँ पर बहुत प्यारे प्यारे से मोटिव्स का यूज़ किया जाता है, जैसे लाइंस बनाई जाती हैं, ट्रायंगल बनाया जाता है, जो कि इस माउंटेनियस कम्युनिटी की अपने आप में खासियत को दर्शाता है। दूसरा अगर हम बात करें तो इस लांजिया साउरा पेंटिंग, लांजिया साउरा पेंटिंग के बारे में बात करें हैं, ये जो आपको यहाँ पर इमेज में दिखाई दे रही है, इसको इडीतल, ठीक है, इसी को इडीतल के नाम से भी जाना जाता है, ट्राइबल आर्ट फॉर्म है। इसको इंटीरियर और एक्सटीरियर म्यूरल्स की तरह इस्तेमाल किया जाता है मिट्टी की दीवारों पर। इनको एक फ्रेम के रूप में यहाँ पर बनाया जाता है, अपने आप में काफ़ी ज़्यादा रिचुअलिस्टिक सिग्निफिकेंस रखती हैं। ओरिजिनेशन की बात करें तो ये लांजिया सौरा कम्युनिटी के द्वारा इनका इस्तेमाल किया जाता है, जो कि अपने जो डाइटीज़ होते हैं, फोर फादर्स होते हैं, उनको यहाँ पर ग्रेटिट्यूड देने के लिए दीवारों पर इसका प्रयोग करती हैं। यूजुअली हम बात करें तो इन पेंटिंग्स में आप देखेंगे animal, tribal humans, birds, sun, moon आदि चीज़ों का जितनी भी प्रिमिटिव इंपॉर्टेंस रखती हैं अब, या इनका एक जो अफेक्शन है नेचर को लेकर वो यहाँ पर दर्शाया जाता है। आगे बात करें कोरापुट काला जीरा के बारे में, सो कोरापुट काला जीरा एक, इसको द प्रिंस ऑफ राइस के नाम से जाना जाता है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रिंस ऑफ राइस के नाम से ये यहाँ पर जाना जाता है। अपने काले रंग के कारण एक बहुत ही प्यारी सी इसकी एक अरोमा होती है, बहुत प्यारी सी फ्रेग्रेंस होती है। It has a very unique taste, texture और न्यूट्रिशनल वैल्यू, वैल्यू में ये बहुत ज़्यादा आगे होता है, ठीक है। अगर हम बात करें तो ये कोरापुट राइस जो है इसको एक हज़ार सालों से प्रिजर्व किया गया है ट्राइबल फार्मर्स के द्वारा। दूर से देखेंगे तो कुछ इस तरीके से लगता है जैसे जीरा किसी ने रख दिया हो और इसी के कारण यहाँ से इसका नाम डिराइव हुआ है which is the Koraput काला जीरा, क्योंकि कोरापुट कम्युनिटी के द्वारा जो कोरापुट फार्मर्स हैं, ट्राइबल फार्मर्स हैं, उनके द्वारा इसे प्रिजर्व किया गया है। जीरे के जैसा ये दिखाई देता है। और इसके अगर हम कंजम्पशन की बात करें तो इसकी सबसे अच्छी खासियत ये है कि इसकी वजह से हीमोग्लोबिन का जो लेवल है, जो मेटाबॉलिज्म है, वो आपकी बॉडी में बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है। ओके, अगर हम यहाँ के कोरापुट फार्मर्स से बात करें तो आपको पता चलेगा कि वो बताते हैं कि एंशिएंट टाइम से इसकी इंपॉर्टेंट कितनी है, चाहे फिजिकल वेलबींग की बात करी जाए, मेंटल वेलबींग या स्पिरिचुअल वेलबींग की बात करें, this rice stands out amazingly. Next अगर हम बात करें which is the Simlipal काई चटनी। सिमलीपाल काई चटनी की बात करें तो देखिए ये जो आपको छोटी छोटी प्यारी प्यारी सी आंट्स यहाँ पर दिखाई दे रही हैं, यही जो एंट्स हैं, ये जो ये जो चींटियाँ हैं, इनका ट्रेडिशनली उड़ीसा के मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट में अगर हम बात कर रहे हैं तो इनके द्वारा इसका इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। इसको हार्वेस्ट किया जाता है from the forest of Mayurbhanj including Simlipal, जो कि एशिया का सेकेंड लार्जेस्ट बायोस्फीयर रिजर्व हो जाता है। क्यों बनाया जाता है? क्या खाने के लिए चीज़ें नहीं है? नहीं, इसकी मेडिसिनल और न्यूट्रिशनल वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है। ट्राइबल्स यहाँ पर मैन्युअली क्या करते हैं, इनको ग्राइंड करते हैं रेड वीवर्स एंड्स को, और साथ ही सिलबट्टा जो कि आप जानते हैं ग्राइंडिंग स्टोन जिसे बोला जाता है, और माना जाता है कि इससे यहाँ पर इम्यूनिटी बढ़ती है और बहुत सारी डिसीज से यहाँ पर प्रिवेंशन किया जा सकता है। अब देखिए क्या और बेनिफिट्स हो सकते हैं कि चटनी बनाई जा रही है, तो देखिए साइंटिस्ट ने एनालाइज किया, फिर साइंटिस्ट ने इसको समझने की भी कोशिश करी कि आखिर रेड वीवर एंड्स जो हैं, जो मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट में मिल रही हैं, जिनको हम यूजुअली काय पिम्पुड़ी के नाम से बोल रहे हैं, आखिर इसकी खासियत है क्या।
सो साइंटिस्ट की स्टडी से पता क्या चला कि इसके अंदर वैल्यूएबल प्रोटीन्स जैसे कैल्शियम की बात करें, जिंक की बात करें, विटामिन बी ट्वेल्व की बात करें, iron, magnesium, potassium, sodium, copper, amino acids, बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर पाई जाती हैं और इसके कंजम्पशन की वजह से जो इम्यूनिटी है वो बूस्ट होती है। साथ ही इससे जो ट्राइबल हैं, जो ट्राइबल हीलर्स होते हैं, वो इन्हीं की मदद से यहाँ पर मेडिसिनल ऑयल बनाते हैं और यहाँ पर, अ, मस्टर्ड ऑयल में मिलाकर और जिसको बॉडी ऑयल के रूप में यहाँ पर बच्चों के ऊपर लगाया जाता है ताकि, अ, रिंग वॉर्म्स जैसी जो डिसीजेज होती हैं या रिम्यूनेटाइज्म होता है उसको यहाँ पर कर्ब किया जा सकता है। Okay, so these are quite important things. I hope आपको सारी चीज़ें पता चल चुकी हैं। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, हमारे पास एक और जीआई टैग यहाँ पर बचा हुआ है which is the Nayangarh Kantimundi brinjal. ये अपने प्रिकली थॉर्न्स या स्टेम्स के लिए जाना जाता है। इसका एक राउंड ग्रीन कलर का फ्रूट हमें ये यूजुअली देखने मिलता है जिसके अंदर बहुत ज़्यादा सी-, सीड्स होती हैं और ये अपने यूनिक टेस्ट और क्विक क्विकिंग टाइम के लिए बहुत ज़्यादा नोन है। हिस्टोरिकली रिकॉर्ड्स की अगर हम बात करें तो लोकल्स, अ, जो यहाँ पर बताते हैं, जो लोकल सोर्सेज यहाँ से मिले हैं, ये जो ब्रिंजाल है ये हिली एरिया पे क-, अ, कल्टीवेट किया जाता था आज से लगभग सौ साल पहले। इंपॉर्टेंट इसीलिए हो जाता है क्योंकि ये रेजिस्टेंट है टू मेजर इंसेक्ट्स और इसी की वजह से इसकी बहुत अच्छी यील्ड हमें देखने मिलती है और एक फेवरेबल मार्केट कंडीशन ये क्रिएट करता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो उड़ीसा खजूरी गुड़ा, उड़ीसा खजूरी गुड़ा या ये, ये फिर खजूरी गुड़ जैसे आप समझ रहे हैं, एक जैगरी है, एक प्रकार का गुड़ है जिसे पाम मतलब खजूर के पेड़ से यहाँ पर एक्सट्रैक्ट किया जाता है। ऑर्गेनिक स्वीटनेशन इसके अंदर हमें देखने मिलता है, ठीक है, अ, with trapezoidal from the, uh, Patali gur and distinct dark brown colour हमें देखने मिल जाता है, यूनिक टेस्ट होता है और ट्रेडिशनल मेथड से इसका बहुत सारी चीज़ों में इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें सो लास्टली यहाँ पर है, अ, धेनकाल मा-, मागजी। धेनकाल मागजी स्वीट है जिसको यहाँ पर बफेलो के मिल्क चीज़ से यहाँ पर बनाया जाता है। एक डिस्टिंक्टिव कैरेक्टरिस्टिक्स होती है इसके अंदर, अपना अलग एक टेस्ट होता है, अपीयरेंस, साइज और, अ, शेप इसका अलग से देखने मिलता है। मंडार सादगी एरिया जो है गोंडिया ब्लॉक का, यहाँ से इसके हिस्टोरिक रूट जुड़े हुए हैं। बफेलो मिल्क को यहाँ पर बहुत, अ, ब्रिटिश काल से यहाँ पर प्रोड्यूस किया जा रहा है और इसी के बाद इसको चीज़ में कन्वर्ट किया जाता है और बाद में इसको फ्राई वगैरह करके कुछ फॉर्मिंग बॉल्स में बना के एक मिक्सचर, एक यूनिक मिक्सचर तैयार किया जाता है। ओके, सो ये थी जीआई टैग के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। आपको मैंने बता दिया कि भारत में जीआई टैग यहाँ पर कौन देता है, क्यों देता है, क्या जीआई टैग की इंपॉर्टेंस है। सो I hope यहाँ तक आपको सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं। So moving on to the next article of the day, and we'll be talking about the income inequality decline, says SBI Research Unit countering K-shape eco recovery claims. सारी चीज़ें समझते हैं आखिर ये है क्या, लेकिन इसके पहले हमको ये शब्द जानना ज़रूरी है कि आखिर के शेप रिकवरी क्या होती है।
सो, देखिए, जिनको भी नहीं पता है इकोनॉमिक रिकवरी, आप जो समझ रहे हैं इसका मतलब क्या है, एक ऐसा बिजनेस साइकिल। देखिए हर इकोनॉमी का अपना एक बिजनेस साइकिल होता है, एक स्टेज होता है जिसको रिसेशन के द्वारा फॉलो किया जाता है और एक सस्टेन पीरियड के बाद बिजनेस वापस इस्टेब्लिश होता है। लाइक हम इसको इस तरीके से भी समझ सकते हैं कि during economic recovery what happen, GDP बढ़ती है, इनकम बढ़ती है, अनएम्प्लॉयमेंट कम होता जाता है और इकोनॉमी हमारी रीबाउंड कर जाती है। ऐसे में अलग-अलग शेप्स यहाँ पर रिकवरी के हमें देखने मिलते हैं, जैसे Z shape, V shape, U shape, elongated U shape, W shape, L shape, K shape recovery, और इन्हीं के आधार पर हम इसे यूजुअली अलग-अलग नाम दे देते हैं। नाउ द क्वेश्चंस कम कि आखिर के शेप रिकवरी होता क्या है। ठीक है, अब के शेप रिकवरी यूजुअली तब होती है जब एक, अ, अ, एक रिसेशन का पीरियड होता है, इकोनॉमी यहाँ पर अलग-अलग पार्ट्स में धीरे-धीरे रिकवर कर रही होती है, डिफरेंट डिफरेंट टाइम पीरियड में डिफरेंट डिफरेंट मैग्नीट्यूड हमें देखने मिलता है, इसकी अलग-अलग रेट होती है। This is in contrast to an even uniform recovery across sectors, industries और we can say group of people. So यहाँ पर एक चेंज हमें देखने मिलता है इकोनॉमी के अंदर, एक के शेप का रिकवर यहाँ पर हमें देखने के लिए मिल जाता है। ठीक है, कुछ पार्ट्स यहाँ पर इकोनॉमी के रिकवर हो रहे हैं, कुछ पार्ट अभी भी सिंक कर रहे हैं, तो एक पॉजिटिव एस्पेक्ट भी यहाँ पर क्रिएट हो जाता है, एक नेगेटिव एस्पेक्ट भी यहाँ पर क्रिएट हो जाता है। सो यूजुअली मैंने जैसा आपको बताया कि एक बिजनेस साइकिल है, सपोज इसने काम करना शुरू किया, इसका एक रिसेशन का पीरियड आया, ये नीचे की तरफ गिरेगी, कुछ पोर्शन जो है वो उसके अभी भी नीचे की ओर गिरते जाएँगे, लेकिन कुछ ऐसा भी पोर्शन होगा इकोनॉमी का जो अपलिफ्ट होने लगेगा और दूर से आप देखेंगे तो आपको ऐसा लगेगा जैसे के शेप की रिकवरी यहाँ पर बनती हुई नजर आ रही है और इसी की वजह से इसको बोल दिया जाता है कि के शेप रिकवरी हमें देखने के लिए मिलती है। चलिए, अब चूँकि आपको के शेप रिकवरी यहाँ पर समझ में आ गई है, हम मूव करते हैं वापस हमारे आर्टिकल के ऊपर। देखिए, इकोनॉमिक रिसर्च डिपार्टमेंट जो है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के, इन्होंने एक रिपोर्ट यहाँ पर, अ, शो कर दी है जिसमें चैलेंज, अ, जो चैलेंज कर रहा है, जो परसेप्शन यहाँ पर बताया गया था कि देखिए इंडिया में के शेप रिकवरी होगी, एक इनकम इनइक्वालिटी है, ठीक है, ये सारी चीज़ें बोली गई थी जो कि अपने आप में इन सारी चीज़ों को क्वेश्चन करती है। अब देखिए, इस रिपोर्ट में बहुत सारी चीज़ों पर स्टडी की गई है और इस ट्रेंड के बनने के यहाँ पर कारण समझाए गए हैं। सबसे पहला जो रिपोर्ट में बात आ रही है वो है कि टैक्स पेयर बेस में शिफ्ट होना। इस रिपोर्ट में इंडिकेट किया जा रहा है एक सिग्निफिकेंट शिफ्ट देखने मिला है टैक्स पेयर में from lower to the higher income tax bracket. लगभग 36.3% ऑफ टैक्स पेयर्स यहाँ पर ऊपर की तरफ मूव हुए हैं। ये जो ट्रांजिशन है ये यहाँ पर रिजल्ट हुआ है in a 21.3% increase in additional income, जिस जो अपने आप में एक बहुत बड़ा पॉजिटिव ट्रेंड दिखाता है इकोनॉमिक एबिलिटी को लेकर।
दूसरा यहाँ पर बात की जा रही है कि टॉप टैक्स पेयर कंट्रीब्यूशन की अगर बात करें तो वो बड़ा चौंकाने वाला है कि वो यहाँ पर हमारा डिक्लाइन हमें देखने के लिए मिला है। जो कंट्रीब्यूशन है, जो केवल 2.5% जो कि सबसे ज़्यादा टैक्स यहाँ पर भरते हैं, इनकी जो ओवरऑल इनकम है ये यहाँ पर डिक्लाइन हुई है फाइनेंशियल ईयर 14 से लेकर अगर हम 21 की बात करें। किस तरीके से डिक्लाइन हुई है, देखिए फाइनेंशियल ईयर 14 की अगर हम बात करें तो यही इनकम 2.81% थी, जो कि फाइनेंशियल ईयर 21 में 2.28% रह गई है। और इसी इनकम कम होने की वजह से जो इनका अर्निंग है, जो इनका कंट्रीब्यूशन है इकोनॉमी में टैक्स को लेकर, वो भी यहाँ पर घट चुका है। ओके, कंट्रीब्यूशन कितना घट गया है, 1.64% से अब केवल 0.77% का एक कंट्रीब्यूशन यहाँ पर रह गया है। सो ये एक दूसरा यहाँ पर स्टडी से एक और चीज़ पता चली। तीसरा पॉइंट हमें पता चल रहा है which is the consumption trend and MSME growth. Consumption की बात करें by the bottom 90% of the population, ये यहाँ पर इंक्रीज हुआ है अगर हम पैंडेमिक के बाद की फेज की बात करें स्पेशली तब। साथ ही एमएसएमई की अगर हम बात करें तो यहाँ पर एक पॉजिटिव इम्पैक्ट देखने मिला है। नेक्स्ट यहाँ पर बात की जा रही है इनकम कवरेज की, तो एक और यहाँ पर बहुत अच्छा चीज़ समझ में आ रहा है कि इनकम क्लास यहाँ पर धीरे-धीरे अगर आप देखेंगे so income is converging towards the middle both from the top and bottom segment. और इसी के कारण यही जो क्लेम है, the claim of K shape recovery is described as flawed and ill concocted, suggesting bias that may not accurately represent India's economic reality. Next यहाँ पर बात की जा रही है गिनी कोएफिशिएंट और इनकम इनइक्वालिटी को लेकर। सो गिनी कोएफिशिएंट जिसको वाइडली हम इस्तेमाल करते हैं इनकम इनइक्वालिटीज़ को दर्शाने, दर्शाने के लिए, इसमें भी एक सिग्निफिकेंट डिक्रीज हमें देखने मिला है from 0.472 to 0.402 during financial year 14 and 2020, जो कि इंडिकेट कर रहा है कि इनकम इनइक्वालिटी में कमी आई है। ठीक है, तो आप एक स-, चीज़ समझिए, जितना गिनी कोएफिशिएंट यहाँ पर कम होता जाएगा वैसा ही मतलब है कि इनकम इनइक्वालिटी कम होती जा रही है। ओके, सो ये भी यहाँ पर स्टडी इस पर्टिकुलर सेक्शन से पता चली है। चलिए, तो ये था इस पूरे आर्टिकल के बारे में जो इम्पोर्टेंट चीज़ थी which is the K shape recovery, वो मैंने आपको डिटेल में समझा दी है। बाकी सारी डिटेल जानने के लिए बहुत और इसको डिटेल में पढ़ने के लिए आप इस पर्टिकुलर डिस्कशन का पीडीएफ यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही आप सभी के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना है, जो भी बच्चे यहाँ पर तैयारी कर रहे हैं MPPSC की, यूपीएससी की, अभी अपने अंडर ग्रेड प्रोग्राम में हैं और अपनी तैयारी को बहुत स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं, आप सभी के लिए RAO'S ACADEMY लेकर आ रहा है 100% percent scholarship test. 20 जनवरी को 11 बजे से ये मेगा टेस्ट यहाँ पर कंडक्ट किया जाएगा, जिसमें रजिस्ट्रेशन टोटली फ्री है। आप ऑनलाइन और ऑफलाइन मोड दोनों मोड पर ये टेस्ट यहाँ पर दे सकते हैं और अप टू 100% स्कॉलरशिप आप आगे आने वाले कोर्सेज में हमारे साथ एडमिशन लेकर पा सकते हैं। और साथ ही you will be one of those lucky student जो कि अगर फर्स्ट यहाँ पर आ जाते हैं इस टेस्ट में तो you will get a smartphone, second prize को स्मार्ट वॉच प्लस बैग मिलेगा और थर्ड प्राइज जीतने वाले को एक बैग और टी शर्ट यहाँ पर मिल सकती है। So do not wait and register yourself today. चलिए, जैसे ही गर्म ठंडी का मौसम आ जाता है, हमेशा फॉग की सिचुएशन, स्मॉग की सिचुएशन और इंडिया के एयर प्रोग्राम्स के बारे में यहाँ पर बात होने लगती है, स्पेशली जब हम बात करते हैं एनसीआर दिल्ली के बारे में। एक रिसेंट एनालिसिस यहाँ पर किया गया है Respire living, living sciences and climate trends के द्वारा, जिन्होंने ये बात बताई है कि इंडिया की मैक्सिमम सिटीज़ की अगर आप बात करेंगे तो यहाँ पर ये रहने लायक कंडीशन की एयर क्वालिटी तो आपको देखने के लिए नहीं मिल रही है। हालांकि एनालिसिस जो यहाँ पर किया गया था इसको हम बहुत ज़्यादा अच्छे से नहीं मान सकते हैं, क्योंकि ये 49 सिटीज़ पर आधारित था, जहाँ पर यूजुअली अगर हम बात करें तो जो पीएम 2.5 या उससे भी डेंजरस लेवल हमें देखने के लिए मिले हैं। ओके, अब चूंकि अगर हम बात करें कि किस सिटी में किस तरीके की कंडीशन हमें देखने के लिए मिली है, तो सिर्फ आप इतना जान लीजिए कि दिल्ली में अगर हम बात कर रहे हैं इस रिपोर्ट के आधार पर तो 5.9% का रिडक्शन देखने मिला है हमें पीएम 2.5 लेवल में लेकर। वहीं हम नवी मुंबई, मुंबई की बात करें तो 46% एंड 38.1% का राइज उल्टा हमें यहाँ पर देखने मिला है। वहीं अगर आप उज्जैन, जयपुर, विशाखापट्टनम, पुणे जैसी जगहों की बात करेंगे तो यहाँ पर भी पीएम, अ, 2.5 जो है ये 10% से 46% तक हमें बढ़ा हुआ देखने के लिए मिला है। और इसी सारी चीज़ों से कहीं ना कहीं लगता है कि इंडिया का जो अपना प्रोग्राम है नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम, वो अपने आप में फेल होता हुआ हमें नज़र आ रहा है। तो पढ़ना क्या है, हम डायरेक्टली यहाँ पर चर्चा करेंगे नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम के बारे में। नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम के बारे में बात करें तो जनवरी 2019 को यहाँ पर एक हिस्टोरिक एफर्ट लिया गया था ताकि एयर क्वालिटी जो है इंडिया में उसको सुधारा जा सके, और ये एफर्ट लेने का काम किया था हमारी ministry of environment, forest and climate changes के द्वारा। इसको यहाँ पर डिज़ाइन किया गया था इस तरीके से ताकि जो एयर क्वालिटी है लगभग 131 जो बड़ी सिटीज़ हैं उसके अंदर इसको इम्प्रूव किया जा सके, और साथ ही, अ, जो जितनी भी यूनियन टेरिटरीज हैं इन सभी में एयर क्वालिटी को इम्प्रूव किया जा सके। ऑब्जेक्टिव क्या थे, यहाँ पर रिड्यूस करना था जो हमारा एम्बिएंट एयर क्वालिटी स्टैंडर्ड है उसको बढ़ाना था, रिडक्शन जो था एयर पॉल्यूशन का उसको कम करना था, साथ ही पर्टिकुलेट मैटर 10 पीएम 10 को यहाँ पर कम करने की बात की जा रही थी बाय the year 2025-26। साथ ही इसके अंदर बहुत सारे प्रोग्राम्स बनाए गए थे, टाइम बाउंड एक, अ, नेशनल फ्रेमवर्क यहाँ पर तैयार करने की बात की जा रही थी। That means हम सीधे सीधे तौर पर बोल सकते हैं कि एक टारगेट ड्रिवन प्रोग्राम अपने आप में है। इस प्लान का टारगेट क्या था, तो देखिए इन्होंने बोला कि 20% का in the concentration of the coarse particles which is the PM10 and fine particles जो कि PM 2.5 होते हैं, इन्हें आगे आने वाले पाँच सालों में 20% से भी ज़्यादा कम करना है। और बेस ईयर यहाँ पर लिया गया था इसको स्टडी करने के लिए 2017। एनसीएपी की बात करें तो इसको इन सारी जगहों पर एयर क्वालिटी डेटा को कलेक्ट करने के लिए सेंट्रल पॉल्यूशन बोर्ड की सहायता से इसने अपने सारे काम यहाँ पर किए थे। हालांकि अगर हम बात करें इस समय के डेटा की 2019 के बाद से इसके आने की, तो कोई खास इम्प्रूवमेंट हमें देखने के लिए नहीं मिला है। चलिए moving on to the next article of the day. बड़ा प्यारा सा आर्टिकल है, बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें हमें पढ़ने मिलेंगी। हम बात करने वाले हैं प्रोजेक्ट टाइगर को लेके। 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर को इंट्रोड्यूस किया गया था और इंडिया में टाइगर रिजर्व की शुरुआत हमें देखने के लिए मिली थी। और इसके बाद से अपने आप में बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल प्रोग्राम ये माना जाता है, जिसमें लगातार जो टाइगर्स की संख्या है वो बढ़ी है। और अगर हम मध्य प्रदेश जैसे जगहों की बात करें तो टाइगर स्टेट्स ही वो यहाँ पर डिक्लेयर हो चुकी हैं। ठीक है, अगर हम बात करें एडमिनिस्ट्रेटिव कैटेगरी से, constituted administrated by the forest bureaucracy, tiger reserves आज की डेट में एक स्टैट्यूटरी कैटेगरी का पार्ट बन चुके हैं और अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। और इसी के साथ 1972 में इंडिया में इनेक्ट किया गया था वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, जिसको इंट्रोड्यूस किया गया था एक new space within the notified forest called the national park, जहां पर फॉरेस्ट राइट ड्वेलर्स के राइट्स को यहां पर रिमूव कर दिया गया था कि भाई नेशनल पार्क में तो आपके कोई अधिकार यहाँ पर नहीं है, और इन पूरे अधिकारों को दे दिया गया था स्टेट गवर्नमेंट के हाथों में। और यहीं से शुरुआत हमें एक तरीके से देखने मिलती है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ को बनाना यहाँ पर शुरू कर दिया गया था, जहाँ केवल और केवल कुछ परमिटेड राइट यहाँ पर दिए जाएंगे, कुछ परमिशन ही यहाँ पर दी जाएगी कि इन्हीं राइट्स को यहाँ पर एंजॉय किया जा सकता है। ओके, और प्रोजेक्ट टाइगर भी इन्हीं नेशनल पार्क की जब हम बात करें, इन्हीं सेंचुरीज़ की बात कर रहे हैं, तो इन्हीं के फर्दर डेवलपमेंट में हमें प्रोजेक्ट टाइगर देखने के लिए मिलते हैं। देखिए 1973 की अगर हम बात करें तो there were only 9 tiger reserves in 1973, नौ हज़ार एक सौ पंद्रह स्क्वायर किलोमीटर में। वर्तमान समय की बात करें तो there are 54, 18 स्टेटों में 54 टाइगर रिजर्व्स हमारे पास देखने के लिए मिलते हैं, जो कि 78,135.956 स्क्वायर किलोमीटर के क्षेत्र में फैले हुए हैं, जो कि अपने आप में क्रिटिकल टाइगर हैबिटेट क्रिएट करता है।
ओके, या हम इस तरीके से भी बोल सकते हैं कि 26% of the area under the national park alone and wild wild life sanctuary alone constitute only for the tiger reserves in India. Okay, और यहीं पर बहुत सारी मेथड्स का इस्तेमाल किया गया है जिसके अंदर टाइगर्स को यहाँ पर मॉनिटर किया जाता है, उनकी कंडीशन कैसी है, किस तरीके से वो रह रहे हैं, ठीक है, क्या कंडीशन हमें देखने मिल रही है, क्या समस्याओं से वो सामना कर रहे हैं या इनके आसपास रहने वाले लोग किस चीज़ों को सामना कर रहे हैं, उन सभी को मॉनिटर करने के लिए भी अब आज की डेट में हम ड्रोन्स का सहायता यहाँ पर लेने लगे हैं। और साथ ही यहाँ से देखिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ देखने मिली, जब इतने बड़े एरिया में टाइगर रिजर्व है, नेशनल पार्क है, सेंचुरीज है, तो यहाँ पर ना केवल और केवल हमारे फॉरेस्ट का प्रोटेक्शन हो रहा है, ना अकेले एनिमल्स का प्रोटेक्शन हो रहा है, हमारा इकोलॉजिकल बैलेंस भी हमें देखने के लिए मिलेगा। लेकिन कई बार समस्या आ जाती है जहाँ पर ह्यूमन और एनिमल कॉन्फ्लिक्ट हमें देखने के लिए मिल जाते हैं। हालांकि बफर जोन्स को बनाना अपने आप में एक बहुत बड़ी चीज़ थी, जो कि अपने आप में एक बहुत अच्छी चीज़ डिनोट करती है कि किस तरीके से जो लोग हैं और जो एनिमल्स हैं वो यहाँ पर को एग्जिस्ट होकर रह सकते हैं, जैसे पहली जनरेशन से भी लोग रहते हुए आ रहे थे। सो प्रोजेक्ट टाइगर की जब यहाँ पर शुरुआत हुई तो सितंबर 2006 में जब मनमोहन सिंह की गवर्नमेंट थी, हम यहाँ पर बात करें तो 2005 में मनमोहन सिंह गवर्नमेंट द्वारा यहाँ पर टाइगर टास्क फोर्स में कुछ को इस्टेब्लिशमेंट किया गया, एक पाँच मेंबर की टीम यहाँ पर बनाई गई, जिसका रिस्पॉन्स था कि वो भाई टाइगर्स ड्विडलिंग जो है, ठीक है, इनको यहाँ पर कंट्रोल कर सके, स्पेशली इन दी सरिस्का राजस्थान क्षेत्र में। टाइगर टास्क फोर्स यहाँ पर बनाया दिया गया और यहाँ से पता चला कि कुछ आइडेंटिफाइड फ्लॉज यहाँ पर यूज पता चले, जैसे गन्स, गार्ड्स, फेंसेस के बारे में अगर हम बात करें, और इसी की वजह से जो फॉरेस्ट अथॉरिटी है, जो लोकल को एग्जिस्टिंग एग्जिस्टेंस था विद the tiger, इसके बीच में बहुत सारे इश्यूज हमें देखने मिले। बाद में कुछ चेंजेस किए गए सितंबर 2006 में और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट को फॉर्म किया गया और यहाँ वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंतर्गत नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी, जिसे हम एन टी सी ए के नाम से जानते हैं, इसका फॉर्मेशन हमें देखने के लिए मिला। और इसी के साथ देखिए जो फॉरेस्ट ड्वेलर्स थे उनके राइट्स को मॉडिफाई किया गया, उनको रिलोकेशन करने की यहाँ पर बात की गई और वाइल्ड लाइफ किलिंग्स को यहाँ पर परमिट कर दिया गया if they threatened human life, क्योंकि जो लोकल लोग थे वो यहाँ पर सबसे ज़्यादा सफ़र कर रहे थे। शेड्यूल्ड ट्राइब्स और दूसरे जो ट्रेडिशनल फॉरेस्ट ड्वेलर्स एक्ट है उनको इनैक्ट किया गया और साथ में रिकॉग्नाइज किया गया कि जितने भी फॉरेस्ट राइट्स हैं उनको यहाँ पर ग्राम सभा को दे दिया जाएगा ताकि वो फॉरेस्ट और लोकल लोगों को ध्यान में रखते हुए इसके लिए काम कर सके। और ऐसे ही एफ आर ए यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया गया, क्रिटिकल वाइल्ड लाइफ हैबिटेट, जिसे हम सी डब्ल्यू एच के नाम से भी जानते हैं, जिसने प्रिवेंट किया diversion of non forestry purpose, a demand made by Adivasi Adivasis movement during the negotiation.
ठीक है, और इसी के साथ आपको ये कुछ छोटी-छोटी सी चीज़ें देखने मिलेंगी। टाइगर रिजर्व को इनिशियली बनाया गया था कि भाई वो एक डेमोक्रेटिक बेस पर यहाँ पर साइंटिफिक क्राइटेरिया क्रिएट करेंगे। क्रिटिकल टाइगर हैबिटेंट्स बनाए गए, ठीक है, ताकि साइंटिफिक एविडेंस जो थे ह्यूमन एक्टिविटीज़ को लेकर, देखिए वो इरिवर्सिबल डैमेज है, राइट। ऐसे में फॉरेस्ट ड्वेलर्स के राइट को प्रोटेक्ट करना और साथ ही टाइगर्स को प्रोटेक्ट करना दोनों अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण था। और इसी के अंदर सी टी एच ने एस्टैब्लिश किया कि भाई शेड्यूल्ड ट्राइब के जो राइट्स हैं या जो, अ, फॉरेस्ट ड्वेलर्स के राइट हैं उनके साथ ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं करनी चाहिए, rather we should create a buffer area ताकि एक बैलेंस क्रिएट किया जा सके ह्यूमन एनिमल कोएग्जिस्टेंस को लेकर, और साथ ही जो लोकल लोग हैं जो उनके राइट हैं हमें उसको यहाँ पर रिस्पेक्ट करनी होगी। हालांकि ये जो पूरा का पूरा बफर जोन वाला सीन है ये सब जगह पे लागू किया गया एक्सेप्ट सिमलीपाल इन उड़ीसा। और इसी के साथ एक नया कॉन्सेप्ट हमारे पास आ गया which is the relocation and rehabilitation. Wild life protection act ने परमिट किया कि केवल वॉलेंटरी रिलोकेशन यहाँ पर होगा, म्यूचुअल एग्रीमेंट टर्म होगी, यहाँ पर किसी को ज़बरदस्ती करके उसको हटाया नहीं जाएगा। So right to fair compensation और transparency in land acquisition, rehabilitation और रीसेटलमेंट एक्ट 2013 यहाँ पर लेकर आया गया, ताकि अगर कभी ऐसी सिचुएशन होती है तो सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए बिना किसी फोर्सफुल, अ, इन्वेजन के यहाँ पर रीलोकेट किया जाएगा इंडिविजुअल्स को। ठीक है, सो एल ए आर आर ने मैंडेट कर दिया compensate relocate individual twice the market value of land, क्योंकि इनको देखिए अपनी इतनी महत्वपूर्ण भूमि छोड़ के जानी पड़ रही है। एसेट वैल्यू अलाउंस दिया गया, जो उनका घर था अगर वो छोड़ के जा रहे हैं तो उसका जितना भी वैल्यू है मार्केट से उसका डबल यहाँ पर देना, एक प्रॉपर रीसेटलमेंट प्रोवाइड करना। ठीक है, हालांकि बाद में गवर्नमेंट ने एक कंपनसेशन को लिमिट कर दिया गया था to 15 lakh not meeting legal requirements, और यहाँ पर, अ, सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज स्टेट गवर्नमेंट को दे दी गई थी। ठीक है, ऑफिशियल उसके बारे में अगर हम बात करें तो एक मिनिमल कंसेंट लेने की आवश्यकता यहाँ पर बता दी गई थी। ठीक है, फिर 2019 के डेटा के हिसाब से अगर हम बात करें तो 57,000 से भी ज़्यादा फैमिलीज़ को क्रिटिकल टाइगर हैबिटेट्स लगभग 50 टाइगर रिजर्व के आसपास यहाँ पर रिलोकेट करना पड़ा था। So tiger reserve face resistance to recognise forest right causing conflict. NTCA की अगर हम बात करें तो they initially barred FRA forest right, ठीक है, uh, recognizing in CTH, later withdrawing after the Union Environment Ministry issued guidelines, और इसी की वजह से कुछ इश्यूज हमें बार-बार देखने के लिए मिले हैं। ओके, पढ़ना क्या है, देखिए आपको पता होना चाहिए क्रिटिकल टाइगर हैबिटेट CTH क्या होता है, और साथ ही CWLH which is the critical wildlife habitats क्या होते हैं। तो मैं आपको बता देती हूँ, जब हम क्रिटिकल टाइगर हैबिटेट की बात कर रहे हैं तो ये कोर एरिया है टाइगर रिजर्व के, और इनको आइडेंटिफाई किया जाता है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के साइंटिफिक एविडेंसेस के आधार पर।
इन एरियाज की बात करें तो they are required to keep as inviolate for the purpose of tiger conservation without affecting the right of the scheduled tribe और सच अदर फॉरेस्ट ड्वेलर्स। नोटिफिकेशन की बात करें तो इसको स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पर रिलीज़ किया जाता है। वहीं अगर हम बात करें क्रिटिकल वाइल्ड लाइफ हैबिटेट्स के बारे में तो इनको डिफाइन किया गया है फॉरेस्ट राइट एक्ट 2006 के अंदर। They are meant to be area of national park and wildlife sanctuary that are required to keep as inviolate for the purpose of wildlife conservation, not just tiger alone. Okay, so इनको आइडेंटिफाई किया जाता है on the basis of scientific and objective criteria, but mandatory requires यहाँ पर होता है the settlement of forest right under the FRA. Notification यहाँ पर रिलीज़ किए जाते हैं, ग्राम सभा का कंसेंट यहाँ पर लिया जाता है, अफेक्टेड स्टेक होल्डर्स का यहाँ पर कंसेंट लिया जाता है और उसी के बाद ही किसी भी एरिया को क्रिटिकल वाइल्ड लाइफ हैबिटेट यहाँ पर डिक्लेयर किया जा सकता है। चलिए, तो ये थे आज के महत्वपूर्ण आर्टिकल। आई होप आपको सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी होंगी। बात करते हैं मेंस के क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में। So here are two very important question in front of your screen. What all you have to do, just write the answer, click the photograph and upload it on the given link below, जिसका डायरेक्ट लिंक आपको हमारे कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। इन केस आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है, कोई संशय है DNRs को लेकर, कोई जानकारी है कैसे पढ़ना है, क्या पढ़ना है, क्या छोड़ना है, इस सभी चीज़ों की जानकारी के लिए आप मुझे Pragya Pandey at the rate RAO'S Academy dot in पर ईमेल कर सकते हैं और मैं बिल्कुल आपको इमीडिएट इफेक्ट के साथ इसका आंसर देने की कोशिश अवश्य करूंगी। So thank you for watching this video. Do not forget to hit like button, comment your valuable feedback and also press the subscribe button to never miss any updates. Please follow us on Instagram and Facebook. Links are given below in the description box. Thank you and see you tomorrow.